हाल ही में रूस ने अपनी परमानू मिसाइलों का जमीन आस्मान और समुदर से परिक्षन किया था और रूस के इन न्यूक्लियर टेस्ट से लग रहा था कि वो अब यूक्रेन में अमेरिका पर लगाम कसने के लिए परमानू बम तक इस्तमाल कर सकता है और इससे पहले 25 अक्टूबर 2023 को रूस की संसत के उच्च सदन ड्यूमा ने वैश्विक परमानू परिक्षन संधी यानी CTBT को रद कर दिया था और अब इस फैसले को रूस की राश्पती व्लादमिर पुतिन से आखरी मन्जूरी मिलनी बाकी है रूस ने साल 2000 में संधी को मन्जूरी दी थी लेकिन अब उसने अपना फैसला रद कर दिया है और यही वज़े है कि रूस की मन्जा को देखते हुए अमेरिका ने भी बड़ा एलान किया है दरसल अमेरिकी रक्षा मंत्राले यानी Pentagon ने एलान किया है कि अमेरिका न्यूकलियर ग्रैविटी बम B61-13 को बनाने जा रहा है यह बम पिछले वेरियंट B61-12 पर आधारित होगा इस परमानू बम में पिछले वेरियंट के सभी सुरक्षा और सटीकता के फीचर्स को शामिल किया जाएगा और यह बम कुछ सक्त और बड़े सैने ठिकानों को उड़ाने में सक्षम होगा पेंटगन का कहना है कि परमानू बम की मूलभूट भूमी का है अमेरिका या उसके सहयोगियों और साजीदारों के खिलाफ किसी भी तरह के परमानू हमले को रोकना Federation of American Scientists का कहना है कि अमेरिका का नया B61-13 परमानू बम B61-7 नुकलियर ग्रैविटी बम की ताकत पर आधारित होगा जो B61-12 से ज्यादा है रिपोर्ट के मुताबिक B61-13 में 360 किलो टन विसफोर्ट हो सकता है जो B61-12 के 50 किलो टन से काफी ज्यादा है इसको लेकर Federation of American Scientists का कहना है कि अमेरिका B61-13 परमानू बम का इस्तेमाल सिर्फ अपनी सेना के लिए करेगा इस बम को अमेरिका के सहयोगी विशेश कर नेटो देशों को नहीं बेचा जाएगा हाला कि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि इस बम के लिए किस फाइटर जेट का इस्तेमाल किया जाएगा आपको बता दे कि अमेरिकी रक्षा मंत्राले ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें चीन के बढ़ते परमानू हत्यारों के जखीरे का जिक्र किया गया है इस रिपोर्ट में खुलासा हुआ था कि चीन के पास अब 500 से ज्यादा सक्रिय परमानू हत्यार है और 2030 के दशक के अंत तक चीन के पास 1000 सक्रिय परमानू हत्यार होंगे जो अमेरिका के लिए बड़े खत्रे का संकेत है यही वज़य है कि अमेरिका अपने परमानू हत्यारों की संख्या में इजाफा करने के लिए अर्बो डॉलर खर्च करने जा रहा है जानकारों का कहना है कि अमेरिका के नए न्यूकलियर ग्राविटी बम को ऐसा बनाया जाएगा जिससे उसे आज के जमाने के एरक्राफ्ट से गिराया जा सके इन बमों में गाइडेंस सिस्टम नहीं होगा इसलिए ये एक बैलेस्टिक प्रक्षेपन प्रणाली से हमला करेगा और B61-13 के आने से पुराने B61-12 परमानु बम के जीवन की मियाद भी बढ़ जाएगी जिसे पूर्व राश्पती बराक उबामा की सरकार ने शुरू किया था रिपोर्ट के मुताबिक पुराने B61-12 परमानु बम का प्रोडक्षन वित्वर्श 2025 तक चलेगा हाला कि अमेरिका अपने इसी कैटेगरी के पुराने परमानु बमों को इखटा करके उसके नए वेरियंट बना रहा है ऐसे में कुछ जानकारों का कहना है कि तकनी की रूप से ये नए बम नहीं है लेकिन इस बम को इस तरह से बनाया जा रहा है ताकि ये जमीन के भीतर बने सैन्न ठिकानों को भी तबाह कर सके क्योंकि चीन, रूस और उत्तर कोरिय जैसे देश अब जमीन के भीतर अपने परमानू हत्यारों के अड़े बना रहे हैं जो अमेरिका के लिए एक बड़ी चिंता की बात है